प्रोटिप्स और ट्रिक्स के उपर बहुत राए लोग मुझे रेगुलर कमेंट्स आ रहा थे कि भाई प्रोटिप्स और ट्रिक्स के उपर विडियो बनाओ बहुत दिन होगा है विडियो नहीं आ रही है प्रोटिप्स और ट्रिक्स पे तो देखो आप सब लोगों को पता है मेरे चल रहा है एक्जाम्स तो विडियो से थोड़े से लेट आ रहा है क्योंकि मैं जो हूँ फ्री बिल्कुल भी मनलब पूरा दिन मेरा पढ़ाई करते कर सकते हो एंट फ्रेंट्स जितनी भी टिप्स बताऊंगा आप अगर कि फॉलो करोगे तो इसकी गयरेंटी मैं लेता हूँ या आपको हिरो जाने से क्योंकि मैं फ्रेंट्स जो भी यह यूज करता हूँ रुग जान के लिए वह आपसे लोग को बताता हूँ और आप जो है जो है जो है फुल ट्राइ करेंगे ग्रैंणॉस्टर किड़ने का तो अभी जो है अब आप Hiroik में हो और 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 पूस्ट और चाहते हो तो भी से वीडियो को देखो क्योंकि यहांपर आपसे ल दिखार यहाइं हमारा फेबरेटि मैप है और अप्सट है याथ हम उब्जरवेंट्री जाहेंगे जाहर सी बात है आप समय को मैं बbourg­टा हूँ जो आपका फिवरेटी प्लेस आपको वहाँ पर उतरना है ठीक है पर हुरा हुरे हुरा है है आपकी फेवटे प्लेस क्ल क्लॉक ताफर मुझे सेंटोसा हो गया अब्जर्वेट्री हो गया एंड ग्रेवियार्ड हो गया तो यह बहुत सारी ऐसी जगह है जहांपर आपको लूट बहुत जाला मिल जाएगी एंड बंदे जो है कम भी मिलेंगे ठीक है कभी-कभी बंदे आते हैं जादा लेकर आपको फाइट करना होगा ठीक है अगर आपको अच्छा गेम किलना तो आपको फाइट भी करना होगा तो यहांपर जो फ्रेंड्स मैं आज का हूँ अब्जर्वेट्री मेरा फेवरेट प्लेस पे और यहांपर हमको एक भी एनिवी नहीं मिला है जो कि काफी अच्छी बात है तो यहांपर जो अराम से लूट करेंगे लूट करने के बाद मतलब एक परफेक्ट लूट करने के बाद लडने का मतलब एक मज़ए यह लाग है यार मेरे भाई लोग अलग लेवल हो जाता है जब आप मतलब अच्छी खासी लूट करने के बाद जब आप फाइट करो तो भाई कता ही जहर मज़ा आता है सच्छी में तो यहांपर जो है हम लोग उने अच्छी आराम से लूट कर रहे है कि क्या होता है कि कभी कभी आप सो लों के लो दो बंदे आपके सामने टीमप करके आजाते हैं तो आप उनको कैसे किल कर सकते हो भाई लोग तो यह सभी क्या सभी इस वीडियो में क्लियर करूँगा ठीक है तो फ्रेंट्स अगर कि आप रैंक पुश करना चाहते हो आप अगर कि आप अब अब्जर्वेटरी मोत रहे हो अब्जर्वेटरी से जब भी आप ग्रेवियाड आते हो तो आप लोग जो सबसे बड़ी गलती करते हो वो होती है लॉंच पैड का यूज करना ठीक है अगर आप ऐसे खेल लो टाइम पास के लिए खेल लो रैंक पुश करने से कोई मतलब नहीं है तो आप लॉंच पैड यूज जरूर करो मेरे भाई मैं भी करता हूँ यूज कि मैं अभी रैंक ज्यादा पुश नहीं कर रहा हो ठीक है और अगर आप रैंक पुश कर रहो तो आप जो है लॉंच पैड का यूज ना करें ग्रेवियार्ड आने के लिए अगर कि आपको सामने ग्रेवियार्ड में कोई बंदा मिल गया तो आराम से वो बंदा आपको बहुत खतरनाक वाला पे लेगा ठीक है तो आप सभी लोग यह बात द्यान रहेगा आपको जो है कम स लेंच का तुरन यूज करो ठीक है अगर आपको लगता है कि अमी को जो है डैमाज पढ़ेगा इसी ति आप गेंड करो ठीक है कोशिस करो मॉलिंटिपल गुरनेट का यूज करने का एन लेंड माइन का भी यूज करो ठीक है यहां पर इन लेंड माइन लगा दिया तुरंट से जो मैंने इसकार लिया ठीक से मैं मारूं का क्यूंकि मैंने अम्तेन लिया ठीक है मिड्रेंज में इसकार से और आप अगर MP40 चला तो आप MP40 चलाओ जैसे ही बंदा शॉर्ट रेंज में है आपके तुरंट से गन स्विच करके जो है M10 लिया एंड उस बंदे को आराम से किल कर दिया ठीक है तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि आपको जो है कब कहां कौन सा गन चलाना है ठीक है अगर आप M10 चलाते हो तो आपके पास जो भी लॉंग रेंज का गन है AK, SCAR, M41 आप उसका मिड रेंज में उपयोग करना ठीक है क्योंकि आपसे लोग पता है शॉर्ट गन जो है M10 जो है को भी शॉर्ट गन है मिड रेंज में काम नहीं करती है जो दो गोली बारी शॉर्ट गन है वो कर जाती है लेकिन ज्यादा तर बंदे जो है M10 या स्पास ऐसी गन चलाते है ठीक M10 ज्यादा चलाते है तो आप जो है मिड रेंज में अपनी जो मिड रेंज की गन है जैसे SCAR हो गया AK हो गया AK हो गया वेश्ट की उपर बह soyLevelरी था पास मिच वेश्ट है बिल्खोल डेमेज वेश्ट है और अउनको जो है नए वेश्ट मिलती है जैसे कर heute लेविल की तो हम जो है नई तुम आप भाई देखो अगर आपके वो नई वेस्ट मिल रही और आपकी वेस्ट जो है थरी की डैमेज है तो आप टू की वेस्ट पहले लो क्योंकि वो ज़्यादा काम की होती है तो अभी हम बात कर लेते हैं एके वर्सेस सकार क्योपिड सकार वर्सेस ड्रैगन एके तो मुझे कमेंट आया था एक बंदे का वो गोलता था भाई हम बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज है एके सकार में से कौन सा करें ठीक है अगर कि आप आपके पास दोनों ही है क्योपिड सकार एके तो आप मैं आपको र चीज़ करो मेरे भाई आपको पता चलेगा क्या होता है ठीक है क्योपिड सकार तो यहां पर सामने में एक बंदा है और फ्रेंट्स जब भी आपको कोई बंदा देखे बिधाउट कवर देखे आराम से फोल डालो उसको ठीक है फोल डालो बिल्कुल छोड़ो मत अगर कि व टावर में एक डूओ बैटा हुआ है एंड़ साइड़ जैसे हम देखें तो यहां पर साइड़ से पढ़ रही है तुरंत से जो मैंने लेटने की जो स्ट्रेटेगी होती उसका यूज किया ठीक है बहुत साइड लोग बहुत साइड लोग इस बात को भूल गए है कि हमको बचने के लिए ठीक है तो यहां पर जो मैं लेट गया तुरंत से तो मैं आराम से बच गया है और बंदों को डैमिज दना स्टार्ट कर दिया अब जैसे एक बंदा खतम हुआ तो वो उसका फ्रेंड था वो उसको रिवाइब कर नहीं है तो मैं समझ गया कि बंदा डैमेज रहे पास नहीं है तो भाई दूसरी साइड आपको जो है सोचना होगा रिडिक्शन करनी होगी ठीक है अबेक तावर में ऐक यहां से बनड़ती बंद टावर में रहते लड़ता तो यहां पर जो मैं आराम से इण पांच किल कर दी अन्ग आराम से आगी बढ़ रहा है और गाईज आप से लोगों को एक बात का ध्यान रखना है हमेशा एक बात का ध्यान रखना है आपको जो है कि ये मित कम से कम पास से 10 मिनिट आपको सर्वाइब करना ही करना है मेरा वीडियो होता है 20 मिनिट का एंड उसमें से 10 मिनिट मतलब 10 मिनिट नहीं 7 मिनिट 7-6 मिनिट कट हो जाते सिर्फ सर्वाइविंग के थोड़ा बहुत सर्वाइविंग जरूर यह फ्री फायर में ठीक है तो यह बात कमी मत बूलना थोड़ा सर्वाइव करना एंड रश जब भी करो तो इस समझ के खरो ठीक है ठीक है इसको आटो हैड भी बोलते है वाई लोग ठीक है और मैंने एक वीडियो बनाया था इसके उपर जितने लोग ने देख लिया उनका तो फायदा हो गया एंड जितने लोग ने नहीं देखा तो मेरे भाई अब वो वीडियो आपको देखने को नहीं मिलेगा तो बस अभी मैं क्या बतां ठीक है इंद्रवाय के चनल को आप देख सकते हो वहाँ पर डले हुए वीडियो तो अभी मैं तो नहीं बनाऊंगा ठीक है इस प्रकार की वीडियो कि यहां पर आप देख पार हो मैंने दो बंदों को इंस्टेंटली अभी के अभी खतम कर दिय होता है डाया है यह मूट यहां तो यहां पर आप देख पार हो सामने मेरे ऐक अनिमी है थोड़ियो को पर देख ब laat जो आगर आप गलुवाल तोड़ के मारों के बंदों को ठीक है अब देख पार बंदा जो मेरे नजदी का एंड मैंने जो तुरंसे ग्लुवाल का यूज किया मैं जोन में चला गया तुरंसे मैं गन को स्विच करने के बाद फिस्ट को लिया एंड में भागा एंड जैसे ही मेरा M10 जो है मैंने उसको M10 का गोली मारा गोली मेरा जैसे ही रेलोड पे गया मैंने तुरंसे स्कार को लिया और उस बंदे को आराम से केल कर दिया और यहाँ पर जो हमने आसानी से बोया भी कर दिया तो फ्रेंड्स आपको ऐ यूज करना है घरनेट ग्लू आल कितना तेजी से यूज करना है एंड फ्रेंट्स कुछ भी नहीं होता है सब कुछ होता है प्रैक्टिस अगर आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने ही ज्यादा अच्छे प्लेयर बन दे जाओगे तो कोशिस करो दिन बार में 5-6 लेगने की ट्राइब करो ठीक है कोशिस करो और सारे के सारे गेमें में टॉप 10 में जाने को शिसकर वीडिये इक्जाम से रहे हैं तो गेम को कम खेलना पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देना ठीक है क्योंकि झाल झाल